नमस्कार, आदाब and welcome. This is Sarthak और चाय पॉपकॉर्न अखबार और परिवार के साथ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो स्वागत है आपका संडे शो में। खिल गई होली, पिल गई भांग, नाच लिए हैं, अच्छी खासी टी शर्ट का पोछा बना दिया। चलो गुजिया पपड़िया लड्डू शड्डू खाओ, शुरू करते हैं आज का एपिसोड।
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
शुरुआत करते हैं उस चीज से जो रिलीज तो हुई एक हिस्टोरिकल इवेंट पर बनी एक मूवी के रूप में, लेकिन फिर कुछ ही दिनों में इस देश की सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी बन गई। अगर आपने अभी तक Kashmir Files के बारे में नहीं सुना है तो पहली बात तो किस गुफा में हो तुम, बाहर निकलो उससे। इस मूवी ने रिलीज होने के बाद थिएटर्स के अंदर और बाहर तहलका मचा दिया है, कई रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। मतलब आज की डेट में हालत यह है कि आपको इलेक्शन का टिकट मिल सकता है, लेकिन Kashmir Files का टिकट नो चांस। जो आप सोचो वो हो चुका है। प्रधानमंत्री ने इस मूवी की तारीफ की है, साथ में जो मूवीज रिलीज हुई थी वो पोस्टपोन हो चुकी हैं, फिर उसके बाद कई सारे स्टेट्स में मूवी टैक्स फ्री हो चुकी है। असम में तो सरकार ने छुट्टी दी है लोगों को ताकि आप ये मूवी देख के जाओ। इनफैक्ट इस मूवी के जो निर्माता हैं विवेक अग्निहोत्री, कंट्रोवर्सी के बाद उन्हें वाई लेवल सिक्योरिटी तक दे दी गई है। Now before we come to the specifics और the controversy, जहां तक बात है कश्मीरी पंडितों के केस को उजागर करने की, उनकी दर्द की कहानी बयां करने की, this movie has done a brilliant job. जो उसकी स्टोरी टेलिंग है, जो उसकी एक्टिंग है, वो काफी कंपेलिंग है। कॉन्स की बात करें तो शायद इसकी थोड़ी सिनेमाटोग्राफी बेटर हो सकती थी, but again that's not my expertise. उसके लिए आप फिल्मी कूड़ी देखो, मैं तो न्यूज कूड़ा हूं। इस मूवी पर जो क्रिटिसिज्म है वो दो पॉइंट्स को लेकर उठ रहा है मेनली, इस्लामोफोबिया एंड प्रोपेगेंडा। जहां तक बात रहे इस्लामोफोबिया की, तो मैं इस मूवी को देखने के लिए अपने दो मुस्लिम समुदाय के दोस्तों के साथ गया था। मैंने उनसे पूछा कि आपको लगा कि इस मूवी में इस्लामोफोबिया था, तो उसमें से एक का जवाब था हाँ और दूसरे का जवाब था नहीं। मेरा सिंपल था, जो पॉपकॉर्न खिलाएगा मैं उसकी तरफ, दोनों नहीं खिलाए। ऑन अ सीरियस नोट, मुझे नहीं लगता कि इस मूवी में कहीं इस्लामोफोबिया था और ना ही अभी तक कोई इस बात का कोई ठोस आर्ग्यूमेंट दे पाया है मूवी के खिलाफ। अब आते हैं दूसरे पॉइंट यानी कि प्रोपेगेंडा की तरफ, जिस पर सवाल उठना काफी ज्यादा लाजमी है, क्योंकि इस मूवी के जो पात्र हैं वो हाल ही में पॉलिटिकली काफी ज्यादा एक्टिव रहे हैं। अनुपम खेर की जो वाइफ है किरण खेर, वो बीजेपी से एमपी रही हैं। जी स्टूडियोज के सुभाष चंद्र भी बीजेपी से एमपी हैं। मिथुन चक्रवर्ती ने तो बीजेपी के लिए प्रचार भी किया था। तो मूवी में प्रोपेगेंडा है या नहीं, ये आप खुद जाके डिसाइड करें, खुद देखने के बाद डिसाइड करें, पर सवाल बेतुके नहीं है। तो असल में मूवी में क्या है ये मैं सजेस्ट करूंगा कि आप खुद मूवी देखकर अपना ओपिनियन बनाओ। वो कहते हैं ना, don't cover a जज by its book, don't book a जज बाय इट्स, नहीं, डोंट जज a book by its cover.
माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
अगली कंट्रोवर्सी भी के से ही स्टार्ट होती है। आपको हिजाब वाली कंट्रोवर्सी याद है कर्नाटका की?
हाँ, भूल भी नहीं सकते, पॉलिटिक्स वाले भूलने नहीं देंगे। ये मुद्दा नोकिया 3310 की बैटरी की तरह हो गया है, खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। इस हफ्ते कर्नाटका हाई कोर्ट का इस केस पर जजमेंट आया है, जिसमें कोर्ट ने राज्य सरकारों के 5 फरवरी को दिए गए आदेश को सही बताया है, जिसमें सरकारी कॉलेजेस में यूनिफॉर्म के चलते हिजाब पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी। और तो और अपने 130 पेज के फैसले में कोर्ट ने कहा है कि हिजाब पहनना इस्लाम धर्म की एक एसेंशियल प्रैक्टिस नहीं है। इस फैसले के आने के बाद देशवासी अपनी फेवरेट हॉबी करते देखे गए हैं, यानी कि अगेन दो हिस्सों में बट चुके हैं। जजमेंट के आने के बाद कुछ पिटिशनर जो स्टूडेंट्स थी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को चैलेंज भी किया है। एंड अगेन पूरा मसला क्या है, कहां से शुरुआत हुई थी, ये जानने के लिए आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं। अभी हालात ये है कि हिजाब के साथ ये बच्चियां कॉलेज जा नहीं सकती और हिजाब के बिना ये कॉलेज जाना चाहती नहीं है। And the ultimate thing which is suffering in this entire thing is education.
झगड़ा किसी का भी हो, बेवजह मरता मैं ही हूं।
Big news coming in, big news coming in, big news coming in, big news coming.
चलिए जल्दी से आपको इस हफ्ते की मेजर न्यूज हेडलाइंस बता देता हूं और शुरुआत करते हैं इस न्यूज के साथ। होली के जस्ट पहले सरकारी कर्मचारियों को रंग बताकर चूना लगा दिया गया है। कहने का मतलब ये कि EPFO यानी कि एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने, EPFO ने प्रोविडेंट फंड डिपॉजिट्स पर जो ब्याज दर यानी कि इंटरेस्ट रेट मिलता था उसको 8.5% से घटाकर अब 8.1% यानी कि 8.1% कर दिया है। इस फैसले का सीधा असर 6 करोड़ से ज्यादा लोगों पर पड़ेगा। और यह बताना जरूरी है कि ये ब्याज दर जो अभी प्रोविडेंट फंड्स पर मिल रहा है ये पिछले 4 दशकों में सबसे कम ब्याज दर है। और वो सही भी है क्योंकि 8% में आजकल थोड़ी कुछ होता है, कम से कम 80-20 का हिसाब तो रखो ना।
क्या करते हो?
अब ये तो होना ही था ना, क्या कहते हैं वो, क्या है तो मुमकिन है। अब बात करते हैं यूक्रेन क्राइसिस के बारे में। रशिया और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा था वो अभी भी जारी है और इस हफ्ते इंटरनेशनल कोर्ट ने रशिया को ये आदेश दिए हैं कि वो यूक्रेन में चल रहे अपने मिलिट्री ऑपरेशन पर रोक लगाएं। और खुशखबरी ये है कि भारत ने इस यूक्रेन क्राइसिस के बीच अब यूक्रेन से अपने 22,000 नागरिकों को सही सलामत वापस अपने देश लौटा लिया है। और अगली खबर है जापान से, जहां पर इस हफ्ते 7.1 की तीव्रता का एक भूकंप आया। ये भूकंप की वजह से 4 लोगों की मौत हो चुकी है और भूकंप इतना तेज था कि उससे एक चलती हुई बुलेट ट्रेन तक पटरी से उतर गई। चलिए भारत देश वापस आते हैं, जहां अगली खबर है सोशल मीडिया से, जहां भारत सरकार ने यह कहा है कि हर वो व्यक्ति जो संडे शो देखने के बाद बिना सब्सक्राइब किए वापस जाएगा उसका यूट्यूब अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाएगा। गॉड प्रॉमिस। लो ना, विश्वास ही नहीं हो रहा, जाओ बिना सब्सक्राइब किए ना यूट्यूब सस्पेंड हो गया तो मेरा नाम बदल देना। चलिए अगली खबर है कोविड से रिलेटेड। कोविड बाकी देशों में अभी थोड़ा शांत ही लग रहा है, लेकिन चिंताजनक खबरें आ रही हैं चाइना से, जहां पर जैसा कि मैं आपको पिछले हफ्ते बताया था एक पूरी सिटी है जिसे लॉकडाउन में डाल दिया गया है क्योंकि वहां पे कोविड तेजी से फैल रहा था।
इस हफ्ते भारत में एक रिपोर्ट आई है जिसने बताया है कि पिछले 2 सालों में कोविड ने हमारी अर्थव्यवस्था की सिर्फ कमर नहीं तोड़ी है, पूरा चोक स्लैम मारा है। इंडियन एक्सप्रेस ने एक आरटीआई फाइल करके पता लगाया कि कोविड के बाद एमएसएमई यानी कि micro small and medium enterprises जो हैं हमारे देश के, उनके बैड लोन्स में 20,000 करोड़ की बढ़ोतरी हुई है। यानी कि ये वो व्यापार हैं जो नुकसान की वजह से अपना कर्ज नहीं चुका पाए और अल्टीमेटली नॉन प्रॉफिट एसेट्स बन चुके हैं। अगली खबर बताने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप रो लो, चूड़ियां तोड़ लो, हाय हाय मचा लो, क्योंकि बैचलर्स के पेट पे लात पड़ने वाली है। गौरतलब है कि नेस्ले और HUL यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, ये दो कंपनीज हैं जो अपने प्रोडक्ट्स के दाम 9% से 16% के बीच में बढ़ाने जा रही हैं, जिसके बाद चाय, कॉफी और मैगी जैसे प्रोडक्ट्स महंगे हो जाएंगे। देखो, एज ए बैचलर माइसेल्फ मैं आपको ये सजेशन देना चाहूंगा कि आप थोड़ा सा मैगी से दूर रहो, क्योंकि किसान आंदोलन, डॉक्टर आंदोलन, स्टूडेंट आंदोलन आपने झेल लिया, बैचलर्स ने आंदोलन कर दिया ना, आप झेल नहीं पाओगे। रात भर चौकी के बाहर धरना देंगे, चाय पिएंगे और चीनी भी थानेदार से मांगेंगे। अगली खबर थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। भारतीय रेलवेज ने अपने नियम कानूनों में थोड़ा सा बदलाव लाया है, जिसके मुताबिक जनरल का टिकट लेकर रिजर्वेशन पर चढ़ने, जोर जोर से पॉलिटिक्स बतियाने और अपने कोच में एक कन्या के पाए जाने पर उसी डायरेक्शन में बार बार सूसू जाने पर पूर्ण तरीके से प्रतिबंध लगा दिया गया है। मजाक कर रहा हूं। On a serious note, railway ने कहा है कि अब हर ट्रेन में रात को 10 बजे के बाद यानी कि 10 PM के आफ्टरवर्ड्स जोर जोर से गाना बजाने या फिर फोन पे जोर जोर से बात करने या फिर नाइट लाइट को छोड़कर कोई और लाइट जलाना अब पूर्ण तरीके से नदारत कर दिया गया है, यानी कि बंद कर दिया गया है। मतबल की साइड अपर वाले दिल टूटे आशिक कमलेश, तुम रात को 12 बजे भी अरिजीत सिंह सुनो, पर ईयरफोन लगा के। बात करते हैं आज की वीडियो स्पॉन्सर Probo ऐप के बारे में। Probo एक ओपिनियन ट्रेडिंग ऐप है। इस ऐप में होता क्या है कि आपसे आपकी रोजमर्रा की जिंदगी से रिलेटेड कुछ सवाल पूछे जाते हैं, जिन्हें आपको आपकी समझ के मुताबिक हाँ या ना में जवाब देना होता है, और अगर आपका अनुमान सही निकला तो आप पैसे कमा सकते हैं। और इसमें कैटेगरीज भी काफी ज्यादा हैं, जैसे कि मूवीज, न्यूज, पॉलिटिक्स, क्रिकेट। आपको जिस टॉपिक में भी इंटरेस्ट है आप उससे रिलेटेड सवाल आंसर कर सकते हो। जैसे कि आजकल ICC women cricket world cup चल रहा है, जिसमें हमारी छोरियां छोरों से भी अच्छा खेल रही हैं। तो इससे रिलेटेड एक सवाल है कि आपको लगता है कि आईसीसी वुमेन क्रिकेट में इंडियन क्रिकेट टीम ये वर्ल्ड कप जीतेगी, हाँ या ना? और अगर आप किसी क्वेश्चन के बारे में काफी ज्यादा श्योर हैं तो आप क्वेश्चन में क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हो, जिससे आपका पोटेंशियल विन अमाउंट भी बढ़ जाता है और आप कमाए हुए पैसे को पेटीएम और UPI के थ्रू विड्रॉ भी कर सकते हो। तो ड्राइंग रूम में आप जो ज्ञान बांट रहे हो आप उसको Probo ऐप के थ्रू मोनेटाइज भी कर सकते हो। PS ये एक ओपिनियन ट्रेडिंग ऐप है, यानी कि इसमें कैपिटल रिस्क इन्वॉल्व है, तो ज्ञान बांटने की जगह उससे पैसे कमाओ, पर सोच समझ कर। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसे अगर आप अभी डाउनलोड करेंगे तो आपको मिलेंगे 25 रुपए एज बोनस।
गोली नहीं मारेंगे साले को,
कह के लेंगे उसकी।
इस हफ्ते के हमारे बकवासेपुर के मेंबर हैं अरुण बोथरा जी, जो ट्विटर पर इनको फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि इनके ट्वीट्स काफी ज्यादा फनी और इंटरेस्टिंग होते हैं। इस हफ्ते एक घटना हुई जब से पता चला कि भाई इनके सिर्फ ट्वीट्स नहीं, इनकी रियल लाइफ उससे ज्यादा इंटरेस्टिंग होती है। अरुण बोथरा जी को हाल ही में जयपुर एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, उनका सामान चेक करवाया गया, उनका बैग खुलवाया गया और बैग खुलवाए तो पता क्या मिला? ये इनके बैग में मंडी भर मटर निकली है।
वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है।
आईपीएस ऑफिसर होके मटर की तस्करी हो रही है यहाँ पे। और हमारी जनता सुनो, ट्विटर पे एक प्रखर भाई हैं जो बोल रहे हैं कि सर एयरपोर्ट वालों को बोल दो कि उसमें ड्रग्स हैं, इसी बहाने मटर भी छिल जाएंगी। प्रियांशु रावत मटर चोर। मनोज सब्रवाल 786 मैटर ही मटर निकला। फ्लाइट लंबी होगी तो वाइफ ने टास्क दिया, फ्री टाइम में मटर ही छील लो। In the end it doesn't even matter. बेचारे आईपीएस वालों को भी महंगाई से परेशानी हो रही है। <laughs> गोदी मीडिया हेडलाइंस भी लाइक मटर ने किया मैटर। मैं तो बस यही सोच रहा हूं कि जब बैग खुला होगा और इतनी सारी मटर निकली होगी तो एयरपोर्ट वालों का क्या हाल हुआ होगा।
अरे अफसर साहब, ये क्या मटर गश्ती लगा रखी है आपने? आप आईपीएस अफसर हैं या फिर आप मटर की तस्करी करने वाले हैं? बंटू ऐसा करो, ये बाकी सारे पैसेंजर की छानो, किसी के पास तो पनीर निकलेगा, इनकी मटर छिलवाओ, मटर पनीर बनवाओ, पूरे एयरपोर्ट को खिलवाओ आज, है कि नहीं?
And now let's move on to the nonsense news of the week.
Nonsense.
पहली नॉनसेंस खबर है दिल्ली से, जहां कुछ चोरों ने एक व्यापारी से लगभग 1 करोड़ रुपए की लूट की। जब पकड़े गए तो पता चला कि ये भाई लोग इस चोरी के बाद लगभग 1 लाख रुपए मंदिर में चढ़ावा चढ़ा चुके थे। मतलब इंसान भी कितना बदल गया है ना, आजकल पुण्य भी कर रहा है पाप को बैलेंस आउट करने के लिए। और तुम लोग क्राइम करके धर्म की आड़ में बचना चाहते हो, चोर हो के नेता। और सियानापन देख रहे हो, चोरी का 1% चढ़ावा दिया है। मतलब इन्फ्लेशन भी आजकल कितने परसेंट चल रहा है? 6%। ये लोग भगवान को उनका शेयर कितना दे रहे हैं? 1%। ऐसे थोड़ी मिलती है प्रोटेक्शन।
क्या कर रहा है यार तू? मतलब मजाक है क्या?
अगले न्यूज के लिए मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा कि आपने आज तक क्राउड फंडिंग से क्या क्या किया है? मोहल्ले में गणपति का चंदा इकट्ठा किया है, किसी का इलाज कराया है, या अपने शो को बंद होने से बचाया है? इनकी कहानी सुनो। ये वो दो बालक हैं जिन्होंने क्राउड फंडिंग से एक आइलैंड खरीद लिया है। 2018 में इन्होंने let's buy an island नाम से एक वेबसाइट बनाई और लगभग 2.5 करोड़ रुपए क्राउड फंडिंग से रेस करके कॉफ के नाम का एक आइलैंड खरीद लिया, जिसे अब ये एक नया देश बनाना चाह रहे हैं।
अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई।
मतलब आजकल जिसे देखो वो एक आइलैंड खरीदकर अपनी एक नई कंट्री खोल रहा है। नहीं, मूविंग ऑन। अच्छा, आपको याद होगा कुछ टाइम पहले सब टीवी पर एक शो आता था जिसका नाम था आरके लक्ष्मण की दुनिया। ये बड़ा सा एक लाइट हार्टेड फैमिली शो था और इसके एक एपिसोड में यह हुआ था कि तेल के बढ़ते दामों से परेशान होकर एक कैरेक्टर घोड़ा खरीद लेता है। Turns out the show was ahead of its time. मिलिए औरंगाबाद के शेख यूसुफ जी से। ये भाई साहब तेल के बढ़ते दामों से इतना खफा हो गए हैं कि इन्होंने एक घोड़ा खरीद लिया है ऑफिस जाने के लिए।
अब घोड़ों की रेस में गधे भी दौड़ेंगे।
शेख भाई एक बात बताओ, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे थे तो आपने घोड़ा खरीद लिया, ये चना खाता है, अंडरस्टैंडेबल। बट मेरे एक सवाल का जवाब दो, पेट्रोल महंगा है तो चने कौन से सस्ते हैं? मतलब ये क्या हेरा फेरी चल रही है? शेर पालने के चक्कर में पेट्रोल के दाम बढ़ गए, अब पेट्रोल के दाम बढ़ गए तो घोड़ा पालना पड़ रहा है। जैसा कि आप जानते हैं, ये वो सेगमेंट है जहां हम हफ्ते की कुछ पॉजिटिव और इंस्पायरिंग स्टोरीज होती हैं वो आपके समक्ष प्रस्तुत करते हैं।
कुछ अच्छा हो जाए, कुछ मीठा हो जाए।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ये हमारे देश के कुछ ऐसे राज्य हैं जहां का जो फॉरेस्ट कवर है वो पिछले कई सालों से फॉरेस्ट माफिया से लड़ रहा है, उनसे जूझ रहा है। इसका एक बड़ा कारण फॉरेस्ट के रिसोर्सेज और पोचिंग जैसे फैक्टर्स होते हैं। अब मिलिए कंदोनी सोरेन जी से। ये जमशेदपुर पुलिस के साथ एक फॉरेस्ट गार्ड की नौकरी करती हैं, लेकिन इनका काम ऐसा है कि इन्हें लोग प्यार से जंगल की शेरनी भी बोलते हैं, क्योंकि ये लगभग 40 महिलाओं की मदद से सरक घुटू गांव में लगभग 100 हेक्टेयर जंगल की खुद रखवाली करती हैं। कंदोनी जी ने कहा है कि इसका कारण यह है कि क्योंकि जंगल माफिया की वजह से बड़े स्केल पर डिफॉरेस्टेशन होता है, जिससे जंगल के वाइल्ड लाइफ, उसके इकोसिस्टम, फॉरेस्ट कवर और वहां के रेनफॉल पर काफी ज्यादा असर पड़ता है। देखिए, हमारा वही देश है जहां सेटमैक्स पर अगर सबसे ज्यादा कोई मूवी चलती है तो वो चलती है बागबान, जो कि सही भी है क्योंकि आए दिन हम ऐसी कई सारी स्टोरी सुनते हैं जहां पर जो बेटे बेटियां होती हैं वो अपने माँ बाप को अपने घर से निकाल देते हैं। ऐसे ही मैं आज की पॉजिटिव न्यूज की केस स्टडी है तमिलनाडु में रहने वाले एक कपल की, एन रामामूर्ति और राजेश्वरी जी। ये वो दो जिंदा दिल इंसान हैं जो अपने इलाके में पिछले 20 सालों से कई साल ऐसे जो बुजुर्ग लोग हैं जो अपने घर से बेघर हो चुके हैं, उनको ये अडॉप्ट किए हुए हैं। ये 60 से ज्यादा बुजुर्गों के लिए एक शेल्टर होम चलाते हैं, जहां ये उनका रख रखाव, उनके खाने पीने की व्यवस्था, उनका हेल्थ चेकअप वगैरह वगैरह देखते हैं। इस काम को पूरा करने के लिए ये अपनी सैलरी लगा देते हैं, लोन्स ले चुके हैं, यहां तक कि अपनी प्रॉपर्टी और गहने तक बेच चुके हैं ताकि अपने एरिया के कुछ बुजुर्गों को एक छत मुहैया करा पाए। और यही लोग हैं हमारे इस हफ्ते के humans of the week.
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
Meme town baby ने इंस्टाग्राम पे मीम शेयर किया है, how you think you look like on Holi, how you actually look, which is true. अगर आप होली खेल के आ रहे हैं और आपका फेस लॉक आपको पहचान ले रहा है तो आपने होली नहीं खेली। प्लेइंग होली, एक्सपेक्टेशंस, रियलिटी।
साला छोटी गंगा बोल के नाले में कुदा दे। अबे कहाँ गया अबे?
पिछले हफ्ते आशा नयासे ने कमेंट किया था फैक्ट चेक कैसे करते हैं इसके बारे में, तो बोला not all people are aware about this. Okay, देखो फैक्ट चेक करना इतना मुश्किल काम नहीं होता, काफी आसान होता है। ऐसे बस बोल दिया जाता है कि फैक्ट चेक फैक्ट चेक। सबसे पहली बात तो आजकल काफी सारा फैक्ट चेकिंग वेबसाइट्स हैं, जो भी आपको कोई वायरल न्यूज मिलेगी आपको या वायरल फेक न्यूज मिलेगी उसको ऑलरेडी बस्ट कर चुके होते हैं। Alt News, Boom Live, Quint, Webqoof are some to name a few. अगर आपको अपने आप से भी करना है तो बेसिक तरीका होता है कि आप एक सिंपल गूगल सर्च कर लो किसी भी फेक न्यूज का, उसके कीवर्ड्स को उठा के। अगर कोई भी रेप्यूटेड वेबसाइट है, अगर इंडियन एक्सप्रेस हो गया, हिंदू हो गया, कोई भी वेबसाइट जिसका आपने नाम सुना हो, जिसको आपको पता ही यार ये एस्टैब्लिश्ड है, अगर उसने उस चीज के बारे में कुछ लिखा है, उसके बारे में छपा है उसमें, तो वो न्यूज सही है। अगर ऐसे ही करके कोई इमेज है जो आपको लग सकता है कि ये फोटोशॉप्ड है, ये मॉर्फ्ड है, तो उस इमेज को उठाकर आप images.google.com पर अपलोड करो। और ज्यादातर होता क्या है कि गूगल आपको उस इमेज का जो बिल्कुल पहला अपलोड होता है, जो उसका सोर्स होता है, उसको आपको दिखा देता है, तो वहां से कुछ फेक न्यूज बस्ट हो जाती है। तो ये कुछ सिंपल तरीके हैं किसी न्यूज की ऑथेंटिसिटी जानने के लिए। पुष्पदेव प्रजापति ने लिखा है, people have changed the term dowry to gifts. ऐसे ही करते हैं यार आजकल, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, बस प्रॉब्लम का नाम बदल दो, है ना भाई। सॉरी। इमरान ने लिखा है, Sunday show is most awaited for me and my wife, we watch it every time remotely together and enjoy it a lot, thanks. Thank you Imran भाई, मतलब मैं थर्ड व्हीलिंग बहुत अच्छी कर लेता हूँ, मेरे कुछ दोस्त मुझे प्यार से ऑटो भी बुलाते हैं। एजेंट पी ने लिखा है, when I was in Lucknow I came to realise that the bride family gets more offended if the groom refuse to receive dowry. ऐसा होता है क्या?
समधी जी आपके लिए गिफ्ट लाए हैं एक मारुति सुजुकी बलेनो।
अरे नहीं नहीं समधी जी, दहेज वगैरह हम नहीं लेंगे, शर्मिंदा मत कीजिए हमको।
नहीं लेंगे? ऐसे कैसे नहीं लेंगे? अरे घर गिरवी रख के कार खरीदी, ऐसे कैसे नहीं लेंगे आप? समधी जी गाड़ी तो आपके घर जाएगी, अब या तो आपको उसके अंदर बिठाल के लेके जाए या आपके ऊपर चढ़ के जाए, आपकी मर्जी। और दामाद जी आप सोने की चेन पहनेंगे या टॉमी का पट्टा, गला आपका है, आप डिसाइड कीजिए।
तो ये था इस हफ्ते का एपिसोड, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करके जरूर जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। Probo ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बीते हफ्ते का एपिसोड आपको यहां मिल जाएगा। कुछ मिस कर गया हूं तो कमेंट करके एज यूजुअल आप बता सकते हैं। टाटा बाय बाय, शब्बा खैर, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर।